दोस्तों, शर्मा फैब्रिकेटर्स एंड इरेक्टर्स आपका स्वागत करता है। इस सेफटी फिल्म का मुख्यो देश आपकी नीजी सुरक्षा और आस-पास के बातवरन की देख भाल है। आप जो भी काम क्यों न करते हो, खुद की सुरक्षा हमेशा पहले आती है। फिर चाहे आप डॉक्टर, इंजिनियर, कारखाने में काम करने वाले कोई मजदूर ही क्यों न हो, अपनी सुरक्षा का हमेशा ध्यान रखना चाहिए। नहीं तो नतीजा गंभीर हो सकता है। और इसका असर सिफ हम पर ही नहीं, हमारे परिवार पर भी पड़ेगा। तो आईए जानते हैं अपने प्रोजेक्ट से जुड़े विभिन्न खत्रों और उनके बचाग के उपायों के बारे में। और इनके सही इस्तमाल के नियम निर्देश कुछ इस प्रकार है। काम करते वग्द सेफ्टी शूज पहनने से आपको चलने में आसानी होगी और आपके पैर सुरक्षित रहेंगे। साइट पर हमेशा सेफ्टी हेलमेट जरूर पहनें। इससे उपर से गिरने वाली बस्तु से आपका बचाव होगा। काम के दौरान रिफ्लेक्टिव जैकेट हमेशा पहननी चाहिए। ताकि आपको दूर से ही देखा जा सके और आपको किसी हाथसे के पहले ही आगा किया जा सके। ग्राइंडिंग मशीन, कटिंग मशीन या गैस कटिंग मशीन पर काम करते वक्त सेफ्टी ग्लासेस पहनना ना भूलें। ये आपकी आँखों को सुरक्षित रखते हैं। अपने हाथों को छोटी-मोटी चोट से बचाने के लिए हैंड ग्लव्स का ज़रूर इस्तमाल करें। मशीन का प्रयोग करते वक्त या फिर जहां कहीं तेज आवाज आती हो, वहां अपने कानों की सुरक्षा के लिए इयर प्लग्स का इस्तमाल किया जा सकता है। फिर वो रसी या तार से बंधी हों। किसी भी बॉक्स, ड्रम, आधी असुरक्षित चीजों पर ना चड़ें। उँचाई पर काम करते समय अपने टूल्स लापरवाही से ना रखें। क्योंकि इनके गलती से नीचे गिरने से आते जाते सहकर्मियों को चोट लग सकती है। Welding सुरक्षा Welding करते समय, Welding Helmet और दस्तानों को ज़रूर पहने। आनी जाने के रास्ते पर Welding का काम न करें और रास्ते को हमेशा साफ और सुरक्षित रखें। ध्यान रहे, अगर आप उचाई पर Welding कर रहे हों, तो नीचे सीमाक शेत्र निर्धारित करें और उचित साइन बोर का इस्तमाल करें। Welding मशीन के होल्डर्स, लीड्स, क्लैम्स और ग्राउंडिंग को इस्तमाल से पहले जाच लें। सभी Welding मशीनों के कनेक्शन में ELCB का इस्तमाल ज़रूरी है। इससे आपको पूर्ण सुरक्षा मिलती है। Welding करते समय नियास पास के equipment की सुरक्षा के लिए उसे ठीक से ढख कर रखें। ज्वलनशील वस्तों जिनमें आग पकड़ने का खत्रा हो। जैसे पिट्रोल, डीजल, गैस सिलिंडर, इत्यादी की नस्दीक Welding कभी न करें। गैस कटिंग सुरक्षा गैस कटिंग करते समय बहुत सावधानी से सभी बताई गई बातें और लगाये गई safety signs का पालन करें। कभी भी गैस कटिंग गीली और बन जगों पर ना करें। हमेशा खोली और हवादार जगह का ही चायन करें। ताकि आपको सांस लेने में भी आसानी रहे और आसपास के equipment को भी नुकसान ना पहुचे। गैस सिलिंडर को कभी भी जमीन पर रोल न करें। इस्तमाल के समय सिलिंडर को निर्धारित ट्रॉली में सीधा खड़ा रखें और कारे के बाद गैस नौजल बंद करना ना भूलें। अपनी कटिंग टॉच, गैस रेगुलेटर्ज और गैस पाइप की अच्छी तरह से जाच कर लें। और सुनिश्चित कर ले कि ये कहीं से कटी-फटी या लूज ना हो। सही पहचान के लिए होजस और अक्सेसरीज को निर्धारित रंग दिये गए हैं। ऑक्सिजन के लिए नीला और असिटलीन को लाल रंग दिया गया है। ध्यान रहे कारी शुरू करने से पहले अक्सिजन और असिटलीन प्रजर अज़स्टिंग नॉब जीरो पे हो। पहले असिटलीन टॉर्च वाल खोलें और उचित स्पार्क लाइटर सही जलाएं। माचिस या सिगरेट का इस्तमाल कभी न करें। इसे काला धुआ छटने तक अज़स्ट करें और उसके बाद ही ऑक्सिजन वाल्व खोलें। और उचित लॉपर सेट करके ही इस्तमाल करें। ध्यान रहे कहीं से भी कोई गैस का रिसाव न हो रहा हो। कारे खत्म होने से पहले एसेटलीन वाल्व बंद करें और उसके बाद ऑक्सिजन वाल्व बंद करें। इससे बैकफायर की संभावना से आपका बचाव होगा। गैस वॉल बंद करने के बाद टॉच वॉल को भी अच्छे तरह से बंद करने गैस कटिंग करते समय भी पानी या रेच से भरी बाल्टी पास रखना अनिवार्य है। भारी भार उठाने की सुरक्षा, EOT क्रेन या मोबाइल क्रेन या फिर इस प्रकार के किसी भी उपकरन से भारी सामान उठाते हुए कृप्या इन बातों का ध्यान रखें और उनका पालन करें। जहां काम हो रहा हो, वहां हमेशा नजर रखें। क्रेन के रास्ते में कोई रुकावट न हो और भार के नीचे कभी न चलें। ऑपरेटर को केवल एक ही आदमी निर्देश दें, बाकी लोग अपनी निर्धारित स्थान से ही निगरानी रखें। जरूरत पढ़ने पर तुरंत उसकी सूचना निर्देश देने वाली व्यक्ति को दें। अगनी सुरक्षा, वेल्दिंग, गैस कटिंग, इत्यादी की बज़े से आग लगने की स्तिथी में पानी या रेत डाल कर उसे बुझाएं। फायर एक्स्टिंगुशर और अलाम को कवर ना करें और ऐसी जगह रखें जहां जरूरत पढ़ने पर आसानी से दिखाई दे सकें। आग लगने की स्तिथी में किसी भी ज्वलनशील पदार जैसे तेल, लकडी, कागज, कपड़े या प्लास्टिक घटना स्थल से तुरंथ हटा दें। यदि कोई दुरघटना हो या आपको संपत्ती के नुकसान की जानकारी मिले तो आप तुरंथ अपने सुरक्षा अधिकारी को इसकी सूच ना दें। विद्युत सुरक्षा अच्छी गुनवत्ता वाले मेटल टॉप सॉकेट और प्लग्स का ही प्रयोग करें और कभी भी सॉकेट में खुले हुए नंगे तार ना डालें। केबल मानेजमेंट दुरघटना से बचने के लिए जमीन पर केबल ना छोड़े और उनको समेट कर सुरक्षित जगह पर ही रखें। ओपन फ्रेंच हमेशा काम खत्म होने पर फ्रेंच को उचित तरह से बंद करें। ऐसी जगह जहां गिरने की संभावना हो उस जगह फर्ष के खुले हिस्से की उचित तरीके से फ्रेंसिंग करें। सुरक्षित प्रवेश उपर नीचे चड़ने उतरने के लिए बनाए गए सुरक्षित रास्तों का ही प्रयोग करें। ग्रहव्यवस्ता, काम खत्म होने के बाद ध्यान दे कि आपने सारा सामान ठीक से उसकी निर्धारिज जगह पर सुरक्षित रख दिया है। और हाँ, स्वच्छता पर विशेश ध्यान दें, कारिक्षेत्र पर गंदगी ना फेलाएं। शिष्टा चार, कारिक्षेत्र पर सिगरेट, बीडी, पान, तंबाकू, गुटका, खैनी का सेवन ना करें और यहां बहां ना थुकें। शराब या नशीले पदार्तों का सेवन करके कभी कार्य पर ना आएं। इससे आपको खुद को ही नहीं, दूसरों को भी हानी पहुँच सकती है। साइट पर काम करते समय या मशीन चलाते वक्त मुबाइल फोन का उप्योग ना करें। क्योंकि साबधानी हटी, दोरघट ना घटी। तो दोस्तों शर्मा फैब्रिकेटर्स और इरेक्टर्स आपसे आशा करते हैं कि आप इन दिशा निर्देशों का पालन करेंगे और अपने साथ साथ सबकी सुरक्षा का ध्यान रखेंगे। याद रखें, आपकी सुरक्षा आपकी जिम्मेदारी है।